मित्रों, कल जब swadeshi संदेश यात्रा से वापस लौटकर यहाँ सार्वजनिक कार्यक्रम संपन्न हो रहा था, तो उस समय अपने ही विचार परिवार के एक पुराने ज्येष्ठ कार्यकर्ता ने मुझसे पूछा कि अरुण जी, swadeshi में रिलीजियस बातें चलती हैं क्या? मुझे पता नहीं चला क्या संदर्भ था उनका, परंतु मुझसे पूछा उन्होंने कि swadeshi में रिलीजियस चलता है क्या? मैंने तुरंत उन्हें कहा कि swadeshi jagaran manch का आंदोलन एक धार्मिक आंदोलन है। मित्रों, जब ये देश स्वतंत्र हुआ, महात्मा गांधी जी और बाकी सब लोगों के नेतृत्व में इस देश की आजादी की लड़ाई चल रही थी। पूजनीय महात्मा जी आजादी की लड़ाई के सबसे बड़े योद्धा थे, उनके नेतृत्व में लड़ाई संपन्न हुई और 15 अगस्त 1947 को ब्रिटिश विजय के पश्चात भारतवर्ष दुनिया के क्षितिज पर एक नव स्वतंत्र देश के नाते उदित हुआ। उसके पश्चात महात्मा जी अधिक दिनों तक जीवित नहीं रहे। महात्मा जी की आंखों के सामने इस देश के नवनिर्माण का एक चित्र था, परंतु उस चित्र को साकार देखने के लिए महात्मा जी अधिक दिनों तक जीवित नहीं रहे। और महात्मा जी को जब लगा, दैवी आत्मा थी उनमें, दिव्य दृष्टि रही होगी, महात्मा जी को जब लगा कि शायद किसी न किसी कारणवश मेरे महाप्रयाण का समय आ गया है, पूर्वाभास हुआ होगा, तो महात्मा जी ने इस देश की जनता के नाम अपने महाप्रयाण के दिन के एक दिन पूर्व संध्या में इस देश की जनता के नाम एक वसीयत लिखा। उस वसीयत में प्रथम पंक्ति में उन्होंने लिखा कि देश को राजनीतिक स्वतंत्रता तो प्राप्त हुई, परंतु तीन और प्रकार की स्वतंत्रता प्राप्त करना शेष है। और जिस तीन प्रकार की स्वतंत्रता प्राप्त करना शेष है, उसमें उन्होंने लिखा आर्थिक स्वतंत्रता, सामाजिक स्वतंत्रता और धार्मिक स्वतंत्रता, नैतिक स्वतंत्रता, सांस्कृतिक स्वतंत्रता। यानी आर्थिक स्वतंत्रता, सामाजिक स्वतंत्रता और धार्मिक स्वतंत्रता, ये पूजनीय महात्मा जी ने अपने अंतिम वसीयत में देश की जनता के नाम संबोधित किया है। swadeshi jagaran manch पूजनीय महात्मा जी के उसी स्वप्न को साकार करने के लिए कार्य क्षेत्र में लगा हुआ है। जब swadeshi आंदोलन आरंभ किया हमने, तो इसके संस्थापक के द्वारा बार बार कहा गया कि यह आर्थिक आजादी की लड़ाई है, द्वितीय स्वातंत्र समर है, और स्वातंत्र समर धर्म से विमुख होकर नहीं लड़ा जा सकता। राष्ट्र ऋषि श्रद्धेय दत्तोपंत जी ने ये बार बार कहा कि जो कुछ भी धर्म के परिधि के बाहर है, outside the orbit of dharma, वह व्यवस्था टिकाऊ नहीं हो सकती, सस्टेनेबल नहीं हो सकती। धर्म के आधार पर खड़ी की गई व्यवस्था यही टिकाऊ हो सकती है, यही सस्टेनेबल हो सकती है। पूजनीय महात्मा गांधी जी ने इसीलिए आर्थिक स्वतंत्रता के साथ साथ धार्मिक स्वतंत्रता का उल्लेख किया। पूजनीय महात्मा जी से जब पूछा जाता था कि आपकी आंखों के सामने नए भारत का कैसा चित्र है, आप किस प्रकार के राज्य की प्रस्तावना चाहते हैं, तो महात्मा जी एक ही शब्द बोलते थे, राम राज्य। आज अगर हम राम राज्य बोले तो शायद लोग कहेंगे ये कम्युनल लोग हैं, राम राज्य सेकुलर कंसेप्ट नहीं होगा शायद आज की शब्दावली में। परंतु किसी ने राम राज्य की संकल्पना को साकार करने के लिए पूजनीय महात्मा गांधी जी को सांप्रदायिक नहीं कहा है अभी तक।
राम राज्य की कल्पना ये पूजनीय महात्मा जी की एक धार्मिक संकल्पना थी। एक धर्म राज्य की स्थापना चाहते थे महात्मा जी, और धर्म राज्य कभी भी सांप्रदायिक राज्य, थियोक्रेटिक स्टेट नहीं होता। धर्म राज्य मजहबी राज्य नहीं होता। तो swadeshi का यह आंदोलन केवल आर्थिक स्वतंत्रता का आंदोलन नहीं है, यह एक धार्मिक आंदोलन है। परमपिता परमात्मा ने हम सब लोगों के लिए यह सौभाग्य प्रदान किया है कि हम सब लोग आज इस आंदोलन के एक योद्धा है, एक सैनिक। डॉक्टर PR ब्रह्मानंद इस देश के बहुत बड़े अर्थशास्त्री हुए हैं। जब उनसे पूछा गया कि आप इस देश में किस प्रकार की अर्थव्यवस्था चाहते हैं, तो डॉक्टर PR ब्रह्मानंद ने जो शब्द प्रयोग किया कि किस प्रकार की अर्थव्यवस्था चाहिए, तो उन्होंने कहा धर्माधिष्ठित अर्थव्यवस्था। ऐसी अर्थव्यवस्था जो धर्म के अधिष्ठान पर खड़ी हो, यानी धर्म के अधिष्ठान पर खड़ी हुई व्यवस्था वही इस देश के लिए, समाज के लिए और पूरी दुनिया के लिए कल्याणकारी हो सकता है। डॉक्टर PR ब्रह्मानंद एक सेकुलर इकोनॉमिस्ट हैं, परंतु उनकी कल्पना धर्माधिष्ठित अर्थशास्त्र की थी। महाभारत में एक प्रसंग आता है, हम सब लोग जानते हैं वेदव्यास की यह कृति एक ऐसी कृति है जिसमें भारतवर्ष का संपूर्ण तत्व ज्ञान इस महाभारत में एकत्र आया हुआ है। कहते हैं यह न भारते त न भारते, जो महाभारत में नहीं है वह भारतवर्ष में नहीं है। यह न भारते त न भारते, यानी भारतवर्ष का संपूर्ण तत्व चिंतन, संपूर्ण ज्ञान, पूर्वजों की सारी हमारी परंपरा, यह सब कुछ व्याख्यायित हुई है। वह एक ग्रंथ अगर कोई है तो वह महाभारत। महाभारत में व्यासदेव कहते हैं कैसी अर्थव्यवस्था चाहिए देश की जनता के कल्याण के लिए, किस प्रकार की अर्थव्यवस्था चाहिए। तो महाभारत के उस श्लोक में व्यासदेव कहते हैं अकृत्वा पर संतापम, कृत्वा परसंतापम अगत्वा खल मंदिरम अनुलंघ्यम सताम मार्गम यद स्वल्पम अपि तद बहु। अकृत्वा परसंतापम, दूसरों को कष्ट देकर नहीं, not based on exploitation, दूसरों को संताप देकर नहीं। अगत्वा खल मंदिरम, दुनिया भर में भीख मांगते हुए नहीं। अगत्वा कहीं दूसरी जगह जाकर के किसी के यहां से मांग करके नहीं, not with a begging bowl. अनुलंघ्यम सताम मार्गम, without transgressing the path of righteousness. अनुलंघ्यम सताम मार्गम, सत्य मार्ग का बिना उल्लंघन किए हुए। यद स्वल्पम अपि तद बहु, यदि थोड़ा भी प्राप्त होता है तो वह पर्याप्त है। साईं इतना दीजिए जामे कुटुंब समाए, मैं भी भूखा ना रहूं साधु न भूखा जाए। इस प्रकार की अर्थव्यवस्था धर्म पर अधिष्ठित अर्थव्यवस्था है। इसलिए swadeshi jagaran manch का आंदोलन यह धार्मिक आंदोलन है। कुरुक्षेत्र का युद्ध समाप्त हो गया है, युधिष्ठिर का राज्याभिषेक होता है, युधिष्ठिर राजा बनते हैं, राज्य का संचालन कर रहे हैं, सब प्रकार की समृद्धि का जनता के लिए प्रयत्न कर रहे हैं। और उस समय के सबसे विख्यात पत्रकार, शायद एकमात्र पत्रकार रहे होंगे, नारद भगवान। उन्होंने सोचा युद्ध समाप्त हो गया है, नए राजा बने हैं युधिष्ठिर, राज्य संचालन करते हुए भी कुछ समय हो गया है, तो जरा राज्य का परिभ्रमण करते हुए राजा की एक भेंट वार्ता ले ली जाए। तो राजा की भेंट वार्ता करने के लिए युधिष्ठिर के राज दरबार में उपस्थित होते हैं नारद और पूछते हैं, जैसे आज के पत्रकार पूछते हैं ना, नारद पूछते हैं युधिष्ठिर से, महाराज युधिष्ठिर, अब तो कुछ समय हो गया आपको राज्य चलाते हुए, बताइए कैसा राज्य चल रहा है? अरे कुरुक्षेत्र के मैदान में तो सब कुछ ध्वस्त हो गया था, तो आपने कैसा पुनर्निर्माण, रिकंस्ट्रक्शन कैसा किया है अपने राज्य का?
तो युधिष्ठिर राजा थे, सत्यवादी थे, परंतु राजा थे। उनको लगा कि ये पत्रकार पूछ रहे हैं तो इनको जरा राज्य का जो गौरव हमने फिर से खड़ा किया है उसका वर्णन जरा सुनाते हैं। तो युधिष्ठिर ने वर्णन किया है अपने राज्य का और बड़ा माइन्यूट डिटेल्स बताते हैं नारद को। हमने कितने भंडार में रत्न जमा कर दिए हैं इतनी कम अवधि में, इतने प्रकार के शस्त्रास्त्र जमा कर दिया है, सैन्य शक्ति फिर से खड़ी कर दी है, ऐसे सब प्रकार के माइन्यूट डिटेल्स और ये नारद को बताते हैं और फिर पूछते हैं। उनको लगा होगा कि अब तो इतने उत्तर से नारद संतुष्ट हो गए होंगे, अब इनके पास कुछ पूछने का रहा नहीं होगा। तो पूछते हैं युधिष्ठिर नारद से, मन में थोड़ा अहंकार भी रहा होगा कि कहिए नारद जी, सब ठीक ठाक है ना, सब ठीक बढ़िया से हो गया है ना? तो नारद ने एक वाक्य का प्रयोग किया है वहां पर। नारद ने कहा, सब कुछ सुनने के बाद कोई बधाई नहीं दी, कोई प्रशंसा नहीं की राजा की, एक वाक्य का प्रयोग किया है। और नारद कहते हैं युधिष्ठिर से, दरिद्रान भर कौन्तेय, ऐ कुंती पुत्र युधिष्ठिर, दरिद्रों के भरण पोषण का तुमने क्या किया है? दरिद्रान भर कौन्तेय। हमें पढ़ाया जाता है वेलफेयर स्टेट की परिकल्पना अंग्रेजों ने हमको दी। अरे महाभारत के इस वाक्य में दरिद्रान भर कौन्तेय, वेलफेयर स्टेट की सारा बीज मंत्र है ये। हमने पूरी दुनिया को वेलफेयर स्टेट की परिकल्पना दी है और हमें पढ़ाया जाता है कि अंग्रेजों ने जब आकर के और ये लोकतंत्र और बाकी वेलफेयर स्टेट ये परकियों की देन है। अरे 5000 साल पहले पूरी दुनिया वेलफेयर स्टेट की कल्पना से जब अपरिचित रही होगी, तब हमारे एक ऋषि ने वहां के राजा को कहा था, दरिद्रान भर कौन्तेय। अरे समाज का जो उपेक्षित है, समाज का जो वंचित है, समाज को जो सबसे निचले पायदान पर है, उसके भरण पोषण के लिए प्रयत्न करो, यही राज्य का कर्तव्य है। और इसीलिए swadeshi jagaran manch के संस्थापक दत्तोपंत जी बार बार कहते थे कि जब हम सब कार्यकर्ता परम वैभवम नेतुमेतत् स्वराष्ट्रम, इस कार्य में जब लगे हुए हैं तो राष्ट्र का परम वैभव क्या है? और तत्वपंथ जी कहते थे कि राष्ट्र का परम वैभव है समाज के सबसे निचले पायदान पर जो बैठा हुआ व्यक्ति है उसका उत्कर्ष होता है तो राष्ट्र का उत्कर्ष होता है। ये तत्वपंथ जी ने बार बार कहा, दरिद्रान भर कौन्तेय। swadeshi jagaran manch आज उसी कार्य में लगा हुआ है और इसलिए swadeshi jagaran manch का कार्य यह एक धार्मिक कार्य है। मित्रों, सब प्रकार की चर्चा हुई है और जैसा कहा गया कि swadeshi jagaran manch आरंभ से ही आर्थिक स्वातंत्र का युद्ध लड़ने वाला कार्य है। ये जो आर्थिक उपनिवेशवाद, इकोनॉमिक इंपेरियलिज्म, इसके खिलाफ जो युद्ध चल रहा है, swadeshi आंदोलन उसका हिस्सा। अब जब हम भूमंडलीकरण, वैश्वीकरण का विरोध करते हैं तो हमारे कई मित्र, मेरे कई कम्युनिस्ट मित्रों ने भी मुझे कहा कि आप लोग भूमंडलीकरण का विरोध क्यों करते हैं? आपको राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के स्वयंसेवक हैं, हिंदुत्व के ध्वजवाहक हैं, आपको तो भूमंडलीकरण का विरोध नहीं करना चाहिए। क्या आप अपने पुरखों के रास्ते से विचलित हो गए हैं क्या? मैंने कहा ऐसा क्या हुआ? तो कहा मेरे एक बड़े कम्युनिस्ट मित्र ने कि आपके यहां तो वसुधैव कुटुंबकम कहा गया है, तो जब वसुधैव कुटुंबकम कहा गया है तो फिर आप ये ग्लोबलाइजेशन का विरोध, वैश्वीकरण का विरोध क्यों करते हैं? मैंने अपने उस कम्युनिस्ट मित्र को कहा कि हां, हमारे पूर्वजों ने कभी ये गीत गाया था कि कौन मेरा है कौन तेरा है, इसकी गणना बड़े लोग नहीं करते। अयम नीचः परो वेति गणना लघु चेतसा। जो छोटे मन वाले लोग हैं वही इसका कैलकुलेशन करते हैं कि अयम नीचः परो वेति, कौन मेरा है कौन तेरा है। उदार चरिता नाम तो जो इनलाइटेंड लोग हैं, जो उदार मना लोग हैं, उनके लिए उदार चरिता नाम तो वसुधैव कुटुंबकम, पूरी वसुधा कुटुंब है। ये हमारे पुरखों ने गीत गाया था। लेकिन हमारे पुरखों ने जब ये गीत गाया था तो उस समय दुनिया की परिस्थितियां अलग थी। उस समय दुनिया में शायद साम्राज्यवादी ताकतों का जन्म नहीं हुआ था।
इस धरती पर ऐसे सब लोग निवास करते थे जो पूरी वसुंधरा को एक परिवार मानते थे, कुटुंब मानते थे। पूरी वसुंधरा को कुटुंब मानने वाले, परिवार मानने वाले हमारे महान पुरखों ने इस प्रकार का गीत दुनिया को दिया था। परंतु आज इस धरती के ऊपर कुछ ऐसे तत्वों का आविर्भाव हो गया है जो इस पूरी वसुंधरा को परिवार नहीं बाजार मान रहे हैं। हम वसुधैव कुटुंबकम, पूरी वसुंधरा परिवार है, इसको मानने वाले लोग हैं। आज का भूमंडलीकरणवादी, आज का ग्लोबलाइजेशन वाला लोग पूरी वसुंधरा बाजार है, इसको मानने वाले लोग हैं। और इसीलिए हमने कहा कि ग्लोबलाइजेशन का हिंदी अनुवाद भूमंडलीकरण नहीं, भूमंडीकरण होना चाहिए। पूरी वसुंधरा को, पूरी धरती को मंडी में तब्दील करने का ये ग्लोबलाइजेशन एक काम चल रहा है। अमेरिका का एक विदेश मंत्री हुए, बड़े प्रसिद्ध विदेश मंत्री हुए हैं, हम सब लोगों ने नाम सुना होगा, हेनरी किसिंजर। अमेरिका के बड़े प्रसिद्ध विदेश मंत्री हुए। कुछ वर्ष पूर्व आयरलैंड के विश्वविद्यालय में एक दीक्षांत भाषण करने के लिए वहां गए थे। वहां विद्यार्थियों ने पूछा किसिंजर से, क्या है ग्लोबलाइजेशन? अमेरिका के उस विदेश मंत्री ने आयरलैंड विश्वविद्यालय के दीक्षांत समारोह में उस विश्वविद्यालय के विद्यार्थियों को संबोधित करते हुए इस प्रश्न का जो उत्तर दिया है मित्रों, वह सबकी आंखें खोल देने वाला है। उसने कहा किसिंजर ने, globalization is nothing, it is Americanization of the world. वैश्वीकरण और कुछ नहीं है, यह पूरी दुनिया का अमेरिकीकरण। और आगे अपने उस बात का विस्तार करते हुए वो पूरा दीक्षांत समारोह का भाषण किसिंजर का ग्लोबलाइजेशन के ऊपर केंद्रित रहा। और उसमें कहा किसिंजर ने कि पूरी दुनिया जब अमेरिकन संस्कृति में रंग जाएगी तो हम मानेंगे कि दुनिया भूमंडलीकृत हो गई। जब दुनिया को प्यास लगेगी तो दुनिया पेप्सी कोला, कोका कोला मांगे। दुनिया को जब भूख लगे तो पिज्जा और हैमबर्गर चाहे। और दुनिया को जब नृत्य और संगीत देखने की इच्छा हो तो माइकल जैक्सन और मैडोना का नृत्य देखे, संगीत सुने। और जब यह सब कुछ हो जाएगा, पूरी दुनिया जब अमेरिकी संस्कृति में रंग जाएगी तो हम मानेंगे कि पूरी दुनिया ग्लोबलाइज हो गई।
ये है ग्लोबलाइजेशन की परिभाषा उस व्यक्ति के द्वारा दी गई जिसका देश पूरी दुनिया में ग्लोबलाइजेशन का सबसे बड़ा पैरोकार बना। मित्रों, भारतवर्ष दुनिया का सबसे महान राष्ट्र रहा है इतिहास में। दुनिया के सब लोगों ने स्वीकार किया है कि दुनिया जब अंधकार युग में था उस समय भारतवर्ष सभ्यता और संस्कृति के सर्वोच्च शिखर पर। हमारे धन वैभव को लूटने के लिए, हमारी संस्कृति को विनष्ट करने के लिए इस देश में अनेक विदेशी आक्रांता है। सब प्रकार से हमको तहस नहस किया, ध्वस्त किया। सबसे अंत में एक जाति यहां आई, अंग्रेज जाति, दुनिया की सबसे कुटिल जाति, सबसे क्रूर जाति। और उसने जब यहां राज्य का प्रस्थापन किया, उसका एक बहुत बड़ा व्यक्ति हुआ, उसका नाम हम सब लोगों के मुंह पर रहता है। वो व्यक्ति हुआ मैकाले, जिसने हमारी शिक्षा पद्धति को बदल डाला, जिसने हमारी संस्कृति को तहस नहस कर दिया। वो मैकाले नाम का व्यक्ति यहां ईस्ट India कंपनी की नौकरी करने आया था। 4 वर्षों तक ईस्ट India कंपनी में उसने नौकरी की। 4 वर्षों में ईस्ट India कंपनी की नौकरी करते हुए पूरा भारतवर्ष घूमता है वो व्यक्ति, उत्तर से दक्षिण तक, पूर्व से पश्चिम तक। इसके पश्चात उसके जो अनुभव हुए, वो वापस इंग्लैंड लौटता है और वहां के पार्लियामेंट का मेंबर बनता है, निर्वाचित हो जाता है। बहुत बड़ी संपत्ति भी ले गया यहां से। और वहां 2 फरवरी 1835 को ब्रिटिश पार्लियामेंट में एक भाषण देता है। बहुत प्रसिद्ध भाषण है मैकाले का। वो अंग्रेज के पार्लियामेंट के सदस्यों और इंग्लैंड की जनता को संबोधित करता है मैकाले, और कहता है, ऐ इंग्लैंड के पार्लियामेंट के माननीय सदस्यों, मैं 4 वर्ष तक भारतवर्ष में रहकर आया हूं, पूरा भारतवर्ष घूमा हूं, उत्तर से दक्षिण, पूर्व से पश्चिम, और मेरे कुछ अनुभव आए हैं, मैं उसको शेयर करना चाहता हूं आपके साथ। भारतवर्ष के ऊपर ब्रिटिश ध्वज लंबे समय तक अगर फहराना है, राज्य करना है, तो कुछ बातें करनी होगी।
क्यों करनी होगी? तो उसमें एक उदाहरण देता है क्यों करनी होगी। कहता है पूरा भारतवर्ष घूम गया, लेकिन जानते हो एक बात, भारतवर्ष में मैंने कहीं कोई भिखारी नहीं देखा, कोई बेगर नहीं मिला हमको। और ये कोई swadeshi jagaran manch का कार्यकर्ता का भाषण नहीं था। 2 फरवरी 1835 का ईस्ट India कंपनी का एक कर्मचारी, ब्रिटेन का एक प्रतिनिधि, ब्रिटेन की जनता और पार्लियामेंट को संबोधित कर रहा है कि पूरा भारतवर्ष उत्तर से दक्षिण, पूर्व से पश्चिम घूम गया, पूरे भारतवर्ष की सड़कों पर, गलियों पर एक भिखारी नजर नहीं आया। और तब वो पूछता है ब्रिटिश के पार्लियामेंटेरियन से कि बताओ, इस प्रकार की व्यवस्था जिस समाज ने वहां की है वो कौन सी ऐसी समाज व्यवस्था है, और उस समाज व्यवस्था को जन्म देने वाला कौन सा ऐसा दर्शन है, और उस दर्शन को टिकाए रखने वाला कौन सा ऐसा धर्म है। और तब मैकाले कहता है कि हिंदुओं ने इस प्रकार की एक समाज व्यवस्था वहां रची है, और इस समाज व्यवस्था को टिकाए रखने के लिए हिंदुओं ने दुनिया को एक भारतवर्ष को एक दर्शन दिया है, और उस दर्शन को स्थायी बनाने का काम भारतवर्ष के हिंदू धर्म ने किया है। और उसने कहा मैकाले ने कि अगर भारतवर्ष तक पर लंबे समय तक राज्य करना है तो इस धर्म को, इस दर्शन को और इस व्यवस्था को नष्ट कर देना होगा। जब तक ये धर्म रहेगा, जब तक ये दर्शन रहेगा, जब तक ये व्यवस्था रहेगी, तब तक भारतवर्ष पर तुम लंबे समय तक राज्य नहीं कर सकते। और तब उसने पूरा प्रस्ताव दिया है, अनेक प्रकार के सारे प्रयत्न खड़े किए, मैं विस्तार में नहीं जाऊंगा। अनेक लोगों को संस्कृत पढ़ने के लिए लगाया, हमारे अनेक ग्रंथों में उलट फेर किया, बड़े बड़े संस्कृत के विद्वान हो गए। हम नाम सुनते हैं बहुत, कोई मैक्समूलर हो गया, कोई वेबर हो गया, अनेक प्रकार के श्लोक रच डाले, हमारे धर्म ग्रंथों में प्रविष्ट कर दिए, और आज उन्हीं श्लोकों के आधार पर हमारे अनेक धर्म ग्रंथों को आज गालियां दी जाती हैं। मूल श्लोक हटा दिए गए और इसको छिपाया नहीं। मैक्समूलर ने तो ब्रिटेन के रानी एलिजाबेथ को पत्र लिखा, प्रकाशित है पत्र भी। एलिजाबेथ के को पत्र लिखा मैक्समूलर ने, कहा I have totally uprooted the Indian culture.
कैसे कर दिया भाई? टोटली अपरूटेड इंडियन कल्चर को कैसे कर दिया तुमने? कहा कि मैंने इनके धर्म ग्रंथों में इतने परिवर्तन कर दिए हैं by making interpolation in sacred literature. इनके जो पवित्र धर्म ग्रंथ हैं मैंने इतने इंटरपोलेशन कर दिए, इतने सारे श्लोक रच के डाल दिए हैं, ये सब totally uprooted the Indian culture. Even now if Christianity does not succeed in India, the responsibility goes to the British. England का नहीं था मैक्स मूलर, लेकिन इंग्लैंड के राज्य ने उसका भरण पोषण किया था, तो उसके ऊपर एक लाइबिलिटी थी। लेकिन इतना सब करने के बाद भी जब क्रिश्चियनिटी सक्सीड नहीं कर रही थी तो उसके मन में एक गिल्ट कॉम्प्लेक्स था, वो अपनी लाइबिलिटी को हटा देना चाहता था। तो ब्रिटेन की रानी को लिखता है कि मैंने सब काम कर दिया, मुझे मत कहना कि तुमको खिलाया पिलाया पढ़ाया लिखाया, लेकिन तुमने मेरा कुछ काम नहीं किया। कहती I have totally uprooted. Even then if Christianity does not exceed in India, then responsibility is not of Max Muller. Responsibility goes to the British for this failure. इस प्रकार की सारी परिस्थिति रही। भारतवर्ष के लोगों को कहा यहां कभी कोई सभ्यता नहीं, यहां कोई संस्कृति नहीं, यहां बर्बर लोग रहे हैं, बारबेरिक लोग। कल गुरुमूर्ति जी कह रहे थे हमको बारबेरिक कहा, सेमी बारबेरिक कहा, कहा कोई सभ्यता नहीं, कोई संस्कृति। हमारे लोग उसके प्रभाव में आए, परंतु विदेशी लोग उसके प्रभाव में नहीं आए थे। 1938 में बिल ड्यूरा दुनिया का बहुत बड़ा विद्वान हुआ, उसने लिखा कि पिछले 2500 वर्षों से, और यह उस समय लिखा जब पूरी दुनिया में अंग्रेज लोग भारतवर्ष का परिचय करा रहे थे कि हम कोई राज्य करने वहां नहीं गए हैं, ये तो व्हाइट मैन्स बर्डन है, भारतवर्ष के लोगों को हम सभ्य बनाने गए। उस अवस्था में will dura ने लिखा कि पिछले 2500 वर्षों में भारतवर्ष कभी भी असभ्य नहीं रहा। भारतवर्ष की संस्कृति 2500 वर्षों में दुनिया की सबसे सर्वश्रेष्ठ संस्कृति रही। अंग्रेजों ने उस किताब को प्रतिबंधित कर दिया, will dura की किताब को नहीं छपने दिया, बाद में वो किताब छपी, लेकिन अंग्रेजों ने उसको प्रतिबंधित किया। यानी दुनिया का जो सबसे सभ्य समाज था, दुनिया का जो सबसे सुसंस्कृत समाज था, जिसके पुरखों ने एक ऐसी समाज व्यवस्था की रचना कर डाली थी जिसमें कहीं कोई भिखारी नहीं थी। पूरी दुनिया को चुनौती है, क्या किसी धर्म ने, किसी दर्शन ने, किसी समाज ने पूरी दुनिया में इस प्रकार की कोई समाज व्यवस्था खड़ी की है क्या? और वह समाज व्यवस्था धर्म के आधार पर खड़ी थी। इसलिए swadeshi jagaran manch का आंदोलन धर्म का आंदोलन है।
मित्रों, यह केवल आर्थिक आजादी की लड़ाई नहीं है, ये हमारे पूरे दर्शन की लड़ाई है, पूरी मानवता की लड़ाई है, केवल भारतवर्ष की जनता की लड़ाई नहीं है, पूरे विश्व की मानवता की लड़ाई है। तात्कालिक रूप में हम भारतवर्ष की सीमाओं के अंदर लड़ रहे हैं। ये विश्व की साम्राज्यवादी शक्तियों ने जिस प्रकार की समाज रचना दुनिया के कुछ देशों में खड़ी की है, भारतवर्ष में भी वैसी समाज व्यवस्था खड़ा करने के प्रयत्न में लगे। और सत्ता में बैठे हुए लोग, चाहे किसी भी राजनीतिक दल के हों, वे सारे लोग उनके प्रचार तंत्र में आ गए हैं, एक स्लैविश मेंटालिटी के शिकार हो गए। इस मेंटालिटी से हमें बाहर निकलना होगा, इस गुलाम मानसिकता को परित्याग करना होगा। और जब परित्याग करके एक बार हम फिर से खड़े होंगे तो शायद भारतवर्ष पूरी दुनिया का मार्गदर्शन है। कभी वीर सावरकर ने कहा था कि जब दुनिया के आकाश पर, किसी समाज के आकाश पर काली घटाएं बहुत ज्यादा घिर रही हैं, कहीं एक टिमटिमाता हुआ दिया भी दिखलाई नहीं दे रहा हो, तो उस समय उस समाज के उठ खड़े होने का सबसे स्वर्णिम काल होता है। मित्रों, आज हम उसी परिस्थिति से गुजर रहे हैं। लगता है जैसे सर्वत्र निराशा व्याप्त हो गई है, ये काल रात्रि जैसी दिख रही है, परंतु उठ कर आगे बढ़ने का सबसे स्वर्णिम काल यही है। और इसीलिए हमने प्रस्ताव पारित किया है, नीति बदलो देश बचाओ। इन नीतियों को बदलने का समय आ रहा है। भारतवर्ष के एक स्वर्णिम काल में प्रवेश कराने का एक समय आ रहा है, परंतु यह इस वाहन को एक नए युग में ले जाने का कार्य केवल 5-7 मिनटों में मैं समाप्त करूंगा। इस वाहन को नए काल में ले जाने का कार्य, इसका वाहक कौन बनेगा? इसका वाहक बनना है swadeshi jagaran manch जैसे कार्य जो चल रहे हैं समाज में, उनके कार्यकर्ताओं का यह दायित्व है कि वाहक बने। और वाहक कैसा होगा?
वाहक कैसा होगा? लखनऊ में कांग्रेस का अधिवेशन चल रहा था। पूजनीय महात्मा जी का भारतवर्ष के राजनीतिक क्षितिज में प्रवेश तो हो गया था, परंतु वर्चस्व स्थापित नहीं हुआ था। सर्वमान्य नेता थे बाल गंगाधर तिलक, लोकमान्य तिलक जी महाराज। लखनऊ में कांग्रेस का अधिवेशन चल रहा था। कांग्रेस का अधिवेशन प्रत्येक वर्ष लगभग दिसंबर जनवरी के महीने में हुआ करता था। कड़ाके की ठंड थी उत्तर प्रदेश में, देर रात तक बैठक चली थी। प्रातःकाल से फिर से सत्र आरंभ होने वाला था। प्रतिनिधि जब दैनिक चर्या के लिए प्रातःकाल उठते हैं तो देखते हैं कि लोकमान्य तिलक जी महाराज इधर उधर से लकड़ी जुटा करके चूल्हे में लकड़ी डाल करके पानी गर्म कर रहे हैं। लोगों को बड़ा आश्चर्य लगा, हम लोग देर रात तक बैठकें चल रही थी, जाड़े की इस प्रातः काल में जब सब लोग सो रहे हैं, लोग उठे भी नहीं है, उठ रहे हैं, उसमें लोकमान्य तिलक जी महाराज लकड़ी जुटा जुटा करके चूल्हे में पानी गर्म कर रहे हैं। कुछ कार्यकर्ताओं ने पूछा, तिलक जी महाराज आप यह क्या कर रहे हैं? उन्होंने कहा कि देखो, आप तो उत्तर प्रदेश के हो, आपको ठंड सहने का अभ्यास है, परंतु इस सम्मेलन में हमारे दक्षिण के लोग भी आए हैं, उनको ठंड का अभ्यास नहीं है। अगर प्रातःकाल पानी गर्म करके हम उनको नहीं देंगे तो उनका स्नान और दैनिक क्रिया कैसे हो? तिलक जी महाराज उस समय देश के सर्वमान्य नेता थे, कांग्रेस के सर्वमान्य नेता थे, परंतु उनके मन में कोई अहंकार आड़े नहीं आया। सारे प्रतिनिधि सोए हुए थे, लोकमान्य तिलक उनके लिए पानी गर्म कर रहे। वाहक ऐसा बनेगा। युधिष्ठिर का राजसूय यज्ञ आरंभ हुआ। सब प्रकार के बड़े बड़े राजा आए, सब में बड़े राजा थे भगवान कृष्ण। सब बड़े बड़े राजा आए। सभी राजाओं ने अपने अपने स्टेटस के अनुसार महाराज युधिष्ठिर से कार्य ले लिया, अपने अपने स्टेटस के अनुसार काम लिया, ताकि किसी के सम्मान पर कोई ठेस न पहुंचे। और उन राजाओं के भी सबसे बड़े राजा महाराज कृष्ण, उन्होंने कहा मुझे दो काम सौंपिए युधिष्ठिर महाराज। पहला काम कि जितने महाराज और इस यज्ञ में भाग लेने वाली जनता, ये जो आने वाले हैं, सबके पैर धोने का कार्य मुझे दीजिए, और उसके बाद जो भोजन करेंगे तो जूठे पत्तल उठाने का कार्य, यह भी सभी राजाओं के राजा महाराज कृष्ण का।
वाहक ऐसा हो। संत एकनाथ काशी से गंगा जल लेकर के रामेश्वरम का वहां अधिष्ठित भगवान रामनाथ का जलाभिषेक करने के लिए काशी से जल लेकर के संत एकनाथ चलते। मार्ग में प्यास से तड़पता हुआ गधा दिखाई देता है। संत एकनाथ ने सोचा, काशी से बहुत दूर यात्रा हो गई थी, रामेश्वरम नजदीक था, जल उठाया था रामनाथ का अभिषेक करने के लिए, परंतु प्यास से तड़पते हुए गधे को देख करके गंगा जल से भरी हुई पूरी गगरी उस गधे के लिए उड़ेल दी। रामनाथ दूर रहे, परंतु संत एकनाथ ने सोचा, यह गधा अगर प्यास से मर जाएगा और हमारे जल से अगर तृप्त हो जाता है, समाज का सबसे छोटा सबसे वंचित वर्ग अगर यह हमारे कार्य से तृप्त होता है, इसका कुछ कल्याण होता है, तो यह उससे बड़ा कार्य है। swadeshi jagaran manch का कार्यकर्ता संत एकनाथ का कार्य कर रहा है। तो मित्रों, आज जो यह भयानक काल रात्रि दिख रही है, वीर सावरकर ने कहा था किसी भी समाज के उठने का सबसे स्वर्णिम काल वही होता है, और वाहक अगर इस प्रकार का रहा तो इस काल रात्रि से निकाल करके भारत फिर से न केवल अपने समाज का परंतु पूरी दुनिया का मार्गदर्शन के लिए सन्नद्ध होकर के खड़ा हो सकेगा। पहले हम सब लोग खड़े हो जाएं। आज के इस अवसर पर इतना ही मेरा निवेदन है।